हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारा टॉपिक है आज का Ratio and Proportion, अनुपात एवं समान अनुपात। हम बात कर रहे हैं कंप्लीट Railway के सिलेबस की, उसी सीरीज में हमारा टॉपिक है Ratio and Proportion, अनुपात एवं समान अनुपात आज का। तो पहले इसका बेसिक देखेंगे, फिर हम बात करेंगे इसके क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिएगा क्या है इसका बेसिक। सबसे पहले हम बात करते हैं अनुपात के बारे में, रेशियो के बारे में। तो देखिएगा बेसिक पढ़ लेते हैं, फिर क्वेश्चंस भी कर लेंगे। तो रेशियो के बारे में अगर बेसिक आप देखना चाहें तो इसका बेसिक हम इस तरीके से देखते हैं कि सबसे पहली बात तो आप पांच बटा सात लिखिए या फिर पांच अनुपात सात लिखिए, इसका मतलब एक ही होता है। ठीक है, आप चाहे फाइव अपॉन सेवन लिखे या फाइव रेशियो सेवन लिखे, एक ही बात है। ठीक है, फिर दूसरी बात, जैसे कि ये आपके सामने लिखा हुआ है तीन अनुपात बारह अनुपात पंद्रह अनुपात सत्ताईस, तो क्या ये जो हमने अनुपात लिखा है ये अनुपात सही है? नहीं। क्यों? क्योंकि ये चारों के चारों किसी एक उभयनिष्ठ संख्या से, कॉमन नंबर से कैंसिल हो रहे हैं, इसलिए ये अनुपात सही नहीं है। तो ये अनुपात कटेगा, फिर फाइनली जो आएगा रेशियो अनुपात वही हमारा सही होगा। तो ये जो कैंसिल हो रहा है किससे कैंसिल हो रहा है? तीन से। तीन से ये गया एक बार, तीन से ये गया चार बार, तीन से ये गया पांच बार और तीन से ये गया कितना? नौ बार। अब ये जो अनुपात आया एक अनुपात चार अनुपात पांच अनुपात नौ, यह अनुपात बिल्कुल हमारे लिए सही होगा। ठीक है, अब इसी में एक चीज और देखते हैं। अगर मैं बात करूं यहां पर इस तरीके से दस अनुपात बारह अनुपात पांच अनुपात छह, क्या ये अनुपात हमारे लिए सही है? जी बिल्कुल, ये अनुपात एकदम सही होगा। क्यों? क्योंकि हमारी शर्त ये है कि चार या पांच या तीन या दस जितने भी अनुपात में हैं वो सभी के सभी किसी एक ही उभयनिष्ठ संख्या से, कॉमन नंबर से कटने चाहिए। अगर मैं यहाँ देखूं तो दस, बारह और छह ये तो दो से कैंसिल हो रहा है, लेकिन पांच जो है वो दो से कैंसिल नहीं हो रहा है। तो इस वजह से ऐसा नहीं है कि दस, बारह, छह को तो दो से कैंसिल कर लिया फिर पांच को अलग से कैंसिल कर लिया, ऐसा नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये जो अनुपात लिखा हुआ है ये अनुपात आपका अंतिम अनुपात होगा, इसको और आगे अब रेशियो में हम सॉल्व नहीं कर सकते। तो अब आपको फर्क समझ आया होगा कि उसी समय हम कैंसिल करते हैं जब सभी की सभी संख्याएं किसी एक ही कॉमन नंबर उभयनिष्ठ संख्या से कैंसिल हो, अदरवाइज हम कैंसिल नहीं कर पाएंगे, उसको एज इट इज रहने देंगे।
चार है तो चारों के चारों कैंसिल होने चाहिए, ऐसे नहीं कोई भी तीन या दो या एक कैंसिल हो गया तो काम चल जाएगा, बिल्कुल नहीं। तो ये अनुपात यही खत्म हुआ और ये अनुपात कट कर फाइनली क्या मिला, एक अनुपात चार अनुपात पांच अनुपात नौ। केवल चार के लिए नहीं, तीन दो पांच आठ जितने भी होंगे रेशियो में नंबर, उन सबके लिए ये नियम काम करेगा। चलिए और भी देखते हैं। तो ये अनुपात का बेसिक सा कंसेप्ट था और हमें अब क्या देखना है देखिएगा। <clears throat> अब अनुपात के क्वेश्चंस कई तरह के आते हैं, उनको हम जैसे जैसे क्वेश्चंस करेंगे तब और अच्छे से समझेंगे। तो क्या कंसेप्ट है देखिएगा, कुछ क्वेश्चंस को एग्जाम्पल के तौर पर हम समझते हुए चलते हैं ताकि जब उस तरह के क्वेश्चंस आए तो आप आसानी से कर पाए। तो अगर हम बात करें क्वेश्चंस के लिए एग्जाम्पल के तौर पर, तो उससे पहले हम अनुपातों के प्रकार जो होते हैं, टाइप ऑफ रेशियो जो होते हैं, उनको जरा देख लेते हैं। तो देखिएगा, अनुपातों के प्रकार मतलब टाइप ऑफ रेशियो। ये टाइप ऑफ रेशियो जो है अनुपातों के प्रकार, ये कोई थ्योरेटिकल पार्ट नहीं है, इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आते हैं। अभी आप एक दो टाइप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो देखिएगा पहला हमारा टाइप क्या है। सबसे पहले के बारे में बात करें तो मिश्रित अनुपात, ठीक है, मिश्रित अनुपात जिसे हम कहते हैं क्या, कंपाउंड रेशियो, या फिर हम इसको कहते हैं मिक्स रेशियो भी कह सकते हैं। ठीक है, क्या होता है अभी बताते हैं आपको। जैसे कि आपको एक कोई रेशियो गिवन है ए रेशियो बी, दूसरा कोई रेशियो गिवन है आपको सी रेशियो डी, और तीसरा कोई रेशियो अगर आपको गिवन है ई रेशियो एफ, मतलब ई अनुपात एफ। तो आपको पूछे कि इन तीनों के लिए मिश्रित अनुपात जो है, मतलब कंपाउंड रेशियो जो है, मिक्स रेशियो जो है वो क्या होगा, तो आपको कुछ नहीं करना है। आप देख सकते हैं रेशियो है तो इसको ऐसे भी तो लिखा जा सकता है, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है और इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है। तो जो ऊपर होता है उसे हम कहते हैं न्यूमरेटर और जो नीचे होता है उसे हम कहते हैं डिनोमिनेटर। ऊपर वाले को कहते हैं अंश और नीचे वाले को कहते हैं हर। तो तीनों रेशियो के अंश का न्यूमरेटर का आपस में मल्टीप्लिकेशन करवा लीजिए और तीनों रेशियो के हर का डिनोमिनेटर का आपस में मल्टीप्लिकेशन करवा लीजिए, आपका मिश्रित अनुपात मिक्स रेशियो आपको मिल जाएगा। तो A into C into E कर लूं और B into D into F कर लूं, फिर जो कैंसिल होने वाली चीजें होगी वो कैंसिल हो जाएगी और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल देखना है तो आसानी से देख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसकी के लिए एग्जाम्पल अगर हम देखें तो इसका example for example three ratio four है, ठीक है, वन रेशियो फाइव है, ठीक है, टेन रेशियो ये कह रहा है, मान लेते हैं कितना सेवन। तो आपको कह रहा है इन तीनों का मिश्रित अनुपात कंपाउंड रेशियो मिक्स रेशियो क्या होगा, तो आसानी से निकाल सकते हैं आप। जो इनके न्यूमरेटर है, जो अंश है, उनका गुणा कर लीजिए।
और जो इनके डिनोमिनेटर हर है उनका गुणा कर लीजिए। अब जो कैंसिल होने वाली चीजें हैं उनको कैंसिल कर लीजिए, तो फाइव से टेन गया टू टाइम्स, टू से ये गया टू टाइम्स, तो ऊपर रह रहा है थ्री और नीचे रह रहा है कितना, सात का दो से चौदह, तो तीन बटा चौदह या थ्री रेशियो फोर्टीन हम इसका आंसर कह सकते हैं। ठीक है, ये था हमारा टाइप ऑफ रेशियो में पहला मिश्रित अनुपात। और देखते हैं दूसरा टाइप, तो हम बात करते हैं सेकंड की, ठीक है, जिसे हम कहते हैं क्या, इनवर्स रेशियो व्युत्क्रमानुपात। व्युत्क्रमानुपात मतलब इनवर्स रेशियो। क्या होता है इनवर्स रेशियो? बहुत ही आसान है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है व्युत्क्रमानुपात। तो अगर इसका हम बेसिक कंसेप्ट समझे, जैसे कि ए अनुपात बी अनुपात सी है हमारे पास, या केवल ए अनुपात बी है, या फिर ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात ई, जितना भी है ये आपको दे रखा, आपको इसका व्युत्क्रमानुपात इनवर्स रेशियो निकालना है। कोई दिक्कत नहीं है, इन नंबर्स का इनवर्स कर दीजिए, तो ये हो गया वन अपॉन ए, ये हो गया वन अपॉन बी और ये हो गया वन अपॉन सी। तो ये मिल गया हमें इसका इनवर्स रेशियो। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर भी समझना है तो भी हम देख सकते हैं इसका एग्जाम्पल, जैसे कि तीन अनुपात चार है हमारे पास, वो तीन है या केवल दो ले लीजिए या पांच ले लीजिए, उससे कोई मैटर नहीं करेगा। इसका इनवर्स रेशियो देखना है तो वन बाई थ्री और वन बाई फोर, इसको अब हम आगे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा ये सॉल्व होकर, ये हो गया फोर रेशियो थ्री। अगर दो की जगह तीन होते तो भी आगे सॉल्व हो जाता, और वो सॉल्व कैसे होंगे जब क्वेश्चंस आएंगे तब आपको अच्छे से और पता चलेगा। चलिए, या फिर तीन के लिए आप एग्जाम्पल देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, दो, पांच और ये कितना है चार। आपको इसका इनवर्स रेशियो निकालना है तो इनवर्स रेशियो निकालने का दो तरीका है। एक तरीका तो ये है कि आप इसको वन बाई टू लिखें, इसको वन बाई फाइव लिखें और इसको वन बाई फोर लिखें। ठीक है, फिर टू, फाइव और फोर का एलसीएम लें, फिर वही जो प्रोसेस होता है सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण में जैसे करना होता है हमें, तो दो पाँच चार का आपने लसप लिया, फिर आप दो से देखेंगे कितनी बार गया, फिर एक से गुणा करवाएंगे, फिर वो पाँच से देखेंगे कितनी बार गया, फिर ऊपर एक है तो एक से ही गुणा होगा, फिर चार से कितनी बार गया, ऊपर एक है तो एक से ही गुणा होगा। तो ये लिखकर एलसीएम लेकर फिर आप वैसे कर सकते हैं, नहीं तो आप सीधा काम यहीं पर कर सकते हैं, चाहे दो हो, तीन हो या चार हो, कितने भी उसमें आप इनका एलसीएम यहीं पर ले लीजिए, इनका संख्याओं का लसप क्या आ रहा है। तो मैं यहाँ पर एलसीएम अगर इनका देखूं तो इनका एलसीएम आ जाएगा कितना, बीस, टू जीरो ट्वेंटी। ठीक है, तो फिर जब एलसीएम आपका बीस आ गया है, यहीं पर आप इसको बिना ऐसे लिखे सॉल्व करना चाह रहे हैं, तो एलसीएम इसका आया है टू जीरो ट्वेंटी।
तो टू का ट्वेंटी में डिवीजन कीजिए कितनी बार, दस बार। फाइव का बीस में कर लेंगे तो कितना जाएगा, चार, और चार का बीस में करेंगे तो पांच। क्या कुछ कैंसिल होने वाला है इसमें? नहीं, तो यही आपका अंतिम अनुपात होगा। कौन सा? इस अनुपात का व्युत्क्रमानुपात, ठीक है। और अगर आप one by two, one by five और वन बाई फोर करके फिर एलसीएम लेके फिर करते तो भी यही आंसर आता, लेकिन यहीं पर एलसीएम लेकर हमने कर लिया तो आंसर आ गया। चलिए, ये है हमारा सेकंड टाइप व्युत्क्रमानुपात इनवर्स रेशियो। तीसरा और देखते हैं, देखिएगा वर्गानुपात, ठीक है। तो वर्गानुपात क्या होता है देखते हैं, जिसे हम कहते हैं डुप्लीकेट रेशियो। तो वर्गानुपात नाम से पता चल रहा है, दी गई संख्याओं का वर्ग कर दीजिए, आपको वर्गानुपात मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ए और बी है आपके पास, इनका वर्गानुपात निकालना है तो कोई दिक्कत नहीं है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर कर दीजिए, ये इनका वर्गानुपात हो गया, डुप्लीकेट रेशियो हो गया। तो एग्जाम्पल तो कोई विशेष नहीं है देखने के लिए, सिंपल सा पता है आपको तीन और चार और ये कितना मान लें पांच, इनका वर्गानुपात निकालना है, डुप्लीकेट रेशियो निकालना है तो थ्री का स्क्वायर कर लीजिए, फोर का स्क्वायर कर लीजिए और फाइव का स्क्वायर कर लीजिए, कैंसिल होने के लिए कुछ है नहीं, तो यही आपका लास्ट हो गया, ठीक है। अब जैसे ये वर्गानुपात हुआ है, डुप्लीकेट रेशियो जिसे हम कह रहे हैं, वैसे ही होगा आपके घनानुपात, ठीक है, जिसे हम कहते हैं क्या, ये डुप्लीकेट रेशियो तो ये ट्रिप्लीकेट रेशियो हो गया, ठीक है। जैसे इसमें वर्ग किया है, इसमें घन करना है, क्यूब करना है, तो ए अनुपात बी अनुपात सी है हमारे पास, या डी तक भी है, तो इनके लिए हमें घनानुपात निकालना है, ट्रिप्लिकेट रेशियो निकालना है, तो इसका क्यूब कर दीजिए और कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कर दिया हमने इनका क्यूब, ठीक है। एग्जाम्पल देखना है तो बिना एग्जाम्पल देखे भी समझ सकते हैं, क्योंकि स्पेशल कुछ नहीं है इसमें ऐसा। तो जैसे कि थ्री और आपको कह रहा है क्या सेवन, इनका आपको निकालना है क्या ट्रिप्लिकेट रेशियो मतलब घनानुपात, तो तीन का क्यूब करके लिख लीजिए, तो तीन का क्यूब हो जाएगा कितना सत्ताईस, और सात का क्यूब कर लीजिए जो कि होता है कितना, सात का क्यूब देखें तो तीन सौ तैंतालीस। कुछ कैंसिल होने के लिए है तो कैंसिल कर लेते हैं, और अगर कैंसिल होने के लिए नहीं है तो यही हमारा लास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब वर्गानुपात हो गया, घनानुपात हो गया, अब देखेंगे वर्ग मूलानुपात, ठीक है, और घन मूलानुपात, ठीक है, क्या होता है देखते हैं। ये डुप्लीकेट रेशियो, ये ट्रिप्लिकेट रेशियो, तो वर्ग मूलानुपात होगा तो वो सब डुप्लीकेट रेशियो हो जाएगा। कैसे देखिएगा, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है आपको, ये था आपका कौन सा नंबर चार। अब बात करते हैं पांच नंबर की, वर्ग मूलानुपात, जिसे हम कहते हैं सब डुप्लीकेट रेशियो।
ठीक है, क्या होगा, जैसे ये नाम से पता चल रहा है वर्ग मूलानुपात, मतलब ए रेशियो बी है, आपको इसका वर्ग मूलानुपात निकालना है तो इनका स्क्वायर रूट कर दीजिए, ये निकल जाएगा इनका वर्ग मूलानुपात। अब जैसा कि आपको पता है कि स्क्वायर रूट जो होता है वो घात के तौर पर, पावर के तौर पर अगर मैं देखूं तो उसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है घातांक के नियम से, मतलब लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो बाय डिफॉल्ट टू ही है, इसीलिए स्क्वायर रूट है। और जब यहाँ थ्री आ जाएगा तो ये हो जाएगा क्या, क्यूब रूट। ठीक है, तो आप स्क्वायर रूट ऑफ ए लिखें या ए की पावर वन बाई टू लिखें, दोनों एक ही चीज है। चलिए एग्जाम्पल देख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, कुछ भी एग्जाम्पल ले लीजिए। 625 है हमारे पास, ठीक है, और आपको बोल रहा है कितना, कुछ भी ले सकते हैं आप 900, आप यहां कैंसिल करना चाहें तो भी कर सकते हैं। और इनका आपको कहे कि वर्ग मूलानुपात क्या होगा, तो आपको पता है स्क्वायर रूट ऑफ 625 और आपको करना है स्क्वायर रूट ऑफ 900, तो 625 तो 25 दे देगा और जो 900 है वो कितना दे देगा आपको 3030। और सॉल्व हो रहा है ये तो कर लेते हैं, ये आ गया पांच अनुपात कितना छः। ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं थी। अब देखते हैं सिक्स जो है वर्ग मूलानुपात की तरह घन मूलानुपात, मतलब सब ट्रिप्लिकेट रेशियो क्या होता है देखिएगा। तो बात करते हैं सिक्स नंबर के टाइप की घन मूलानुपात, जिसे हम कहते हैं सब ट्रिप्लिकेट रेशियो। ठीक है, क्या होता है, जैसे कि ए और बी और सी है आपके पास, तो आपको करना है क्या, यहां पर यहां पर आपको निकालना है इसका घन मूलानुपात सब ट्रिप्लिकेट रेशियो, तो इसका घनमूल कर लीजिए। तो ये लीजिए इसका हो गया घनमूल, तो ए बी सी जो है उनका आ गया घन मूलानुपात। जैसा कि मैंने कहा जब यहाँ कुछ भी नहीं होता है तो वो स्क्वायर रूट होता है, और जब यहाँ थ्री लिख देते हैं तो वो क्यूब रूट हो जाता है, फोर लिख दें फोर लिख देंगे तो चौथा रूट हो जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल देख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है एग्जाम्पल के लिए। तो एग्जाम्पल अगर इसका देखें हम, तो हम देखें अगर ये है वन थाउजेंड और ये है तेरह सौ इकतीस, one hundred one thousand three hundred thirty one है, तो ये स्क्वायर ये है आपका नंबर, इसका आपको घन मूलानुपात सब ट्रिप्लिकेट रेशियो निकालना है तो इनका क्यूब रूट कर दीजिए। और ये आपको याद होगा कि ये होता है दस का और ये होता है ग्यारह का, कैंसिल होने के लिए कुछ नहीं है, तो ये हमारा लास्ट आंसर आ गया। तो ये हमने अभी तक देखा रेशियो का बेसिक कंसेप्ट और रेशियो जो अनुपात है उनके कुछ प्रकार जो टाइप होते हैं उन्हें। अब हम क्वेश्चंस करेंगे, जैसे जैसे आगे जाएंगे और जितनी जरूरत पड़ेगी कुछ सीखने कुछ समझने की, तो उनको हम सीखते हुए समझते हुए चलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अब इसके क्वेश्चंस को। तो देखिएगा, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको कह रहा है ए अनुपात बी आपको दे रखा है तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी आपको दे रखा है पांच अनुपात छह, सी अनुपात डी आपको दे रखा है दो अनुपात तीन। तो ए अनुपात बी, बी अनुपात सी और सी अनुपात डी आपको गिवन है। पूछा क्या आपको? आपको पूछा है ए अनुपात डी के बारे में। तो ए अनुपात डी के बारे में पूछा है, मतलब ए है सबसे पहला और डी है सबसे लास्ट वाला। तो ऐसा नहीं है कि सबसे पहला तीन और सबसे लास्ट भी तीन, तो तीन अनुपात तीन एक अनुपात एक हो गया, ठीक है। तो किस तरीके से करेंगे, अब इसको कई लोग दो तरीके से कर सकते हैं वैसे तो, पर एक जो मेथड है वो पूरा लेंदी मेथड है, उससे नहीं करना, उसमें टाइम काफी लगेगा। वो मेथड क्या है जरा देखते हैं उसको। आपको पूछा है ए अनुपात डी। कई लोग क्या करते हैं, ए अनुपात बी है हमारे पास, बी अनुपात सी है हमारे पास और सी अनुपात डी है हमारे पास। तो कई लोग इसको निकालते हैं इस तरीके से, ये तीन अनुपात चार, ये पांच अनुपात छह, ये दो अनुपात तीन। इस पूरे को सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करते हैं वो जब ये क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। कुछ नहीं करते, यहाँ लिख देंगे दो, यहाँ लिख देंगे दो, यहाँ लिखेंगे पांच, यहाँ लिखेंगे चार, यहाँ लिखेंगे चार और यहाँ लिखेंगे छह। तो ये आ गया ए, ये बी, ये सी और ये डी, गुणा करने पर तो ए बी सी डी आ जाता है। फिर जो ए होता है और जो डी होता है वो आंसर बता देते हैं। तो जरा सोचिए, आपको ए अनुपात डी ही पूछा है, तो ये बी और सी आपने निकाला, कहीं यूज ही नहीं आया, तो निकालने की कहाँ जरूरत हुई, इस मेथड को लगाने की जरूरत नहीं है। तो जब आपको फर्स्ट और लास्ट ही पूछा है तो उसी पर काम करते हैं, ये मेथड नहीं लगाते, गलत नहीं है लेकिन काफी लेंथी प्रोसेस है। बी और सी भी निकालोगे, यूज कहीं नहीं आ रहे तो फिर क्यों निकालना, तो फिर ए और डी ही निकालना है। तो डायरेक्ट क्या तरीका है देखिएगा, तो सीधा तरीका जो है इसको निकालने का, उसी के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो आपको कह रहा है ए अनुपात डी, तो ए अनुपात डी है तो जैसा कि आपको पता है मैं ए बटा डी भी लिख सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। अब जितने भी आपको रेशियो गिवन है उनका मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा ए अनुपात डी का, ठीक है। तो ए अनुपात बी है मतलब तीन बटा चार है, गुणा बी अनुपात सी है मतलब पांच बटा छह है, गुणा सी अनुपात डी है मतलब दो बटा तीन है। तो ये गुणा में कर दिया ए बी बी सी और सी डी। अब जो कैंसिल हो रहे हैं उनको कैंसिल कर लो, बचा हुआ आपका आंसर जो होगा वो ए और डी का रेशियो ही होगा। तो कटने के लिए कौन है यहाँ पर, तो हम देखें तो कट रहा है ये तीन से तीन, ठीक है। फिर अगर मैं देखूं तो ये गया कितना, दो बार, तो ऊपर कितना रह गया इसमें, ऊपर रह गया आपके पांच।
और नीचे रह गए आपके बारह। तो आपको ए और डी का अनुपात ही तो पूछा था, तो मैं ए बटा डी बोलूं या ए Ratio डी बोलूं, एक ही चीज होगी। तो पांच बटा बारह मतलब पांच अनुपात बारह आंसर आ रहा है, जो कि मैं देख सकता हूं ऑप्शन है कौन सा, ऑप्शन नंबर तीसरा। ठीक है, तो अगर ए बी सी डी निकालते फिर ए और डी देखते तो वो भी पांच और बारह ही मिलता, लेकिन वो ज्यादा लंबा प्रोसेस होता और ये एक सेकंड में आपका आंसर आ गया। अगर ये ई तक जा रखा होता और ए और ई पूछता तो आगे और गुणा में आ जाता, और अगर ये यहाँ पर होता सी तक ही और ए और सी पूछता तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि ये दे ही नहीं रखा होता, यहीं पर आंसर आ जाता। चलिए बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, देखते हैं जरा। यदि 1066 रुपीस, ठीक है, ए बी सी और डी कितने लोग हैं, चार लोग, इनमें इस प्रकार से बांटे जाते हैं कि ए बी का तीन चार अनुपात, बी सी का पांच छह अनुपात और सी डी का सात अनुपात पांच है, तो आपको ये बताना है सबसे अधिक हिस्सा किसका होगा। सिर्फ ये पूछा है सबसे अधिक हिस्सा किसका होगा, ये नहीं पूछा है कि जो सबसे अधिक हिस्सा है वो होगा कितना। ठीक है, तो सबसे अधिक हिस्सा पूछा है तो सबसे अधिक हिस्सा तो उसी का होगा जिसका अनुपात सबसे अधिक होगा। तो अभी तो अनुपात हमें दो दो में पता है, हमें सब की तुलना करनी है एक साथ, तो अब वो चीज करेंगे हम ए बी सी डी वाली। ठीक है, तो जरा देखिएगा, आपको ए बी दे रखा है तीन चार, बी सी दे रखा है पांच छह और सी डी दे रखा है सात पांच। ठीक है, तो हमें इस बार ए बी सी डी चारों एक साथ चाहिए, क्योंकि चारों की तुलना कंपैरिजन हमें करना है। तो वो कैसे होगा, जैसे अभी फर्स्ट वाले क्वेश्चन में मैंने बताया था कि एक और मेथड है, पूरा लंबा प्रोसेस था, बस वही हमें करना है। तो ए बी कितना है तीन चार, ठीक है, फिर बी सी कितना है पांच छह। तो जब कभी भी हम ए बी सी डी या ए बी सी इस तरह से सारे निकालते हैं तो जो आपको गिवन होता है उसमें हम इस तरीके से एक छोड़ कर लिखते ए बी फिर एक छोड़ा तो बी सी, अब पांच है मतलब इसके नीचे वाला एक छोड़ देंगे तो यहां पर लिखेंगे कितना है वो सात पांच। ठीक है, अब जो जो जगह खाली रह गई है, जो ब्लैंक स्पेस है, वहां पर उसके पास वाला नंबर हम लिखते हैं। तो इसके पास में कितना है पांच, ठीक है, इसके पास में कितना है सात, पहले खाली था लेकिन अब कितना आ गया सेवन, तो अब इधर भी हम क्या लिख लेंगे सेवन। इसके पास में कितना है मैं देख सकता हूं चार है, तो चार यहां आ जाएगा। अब यहाँ पहले खाली था लेकिन अब चार आ गया, उसकी वजह से यहाँ चार आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पास में कितना है छह है, तो यहाँ पर भी कितना आ जाएगा छह आ जाएगा। चलिए अब आपको इनका सिर्फ और सिर्फ गुणा करके आपको बताना है, कुछ कैंसिल होगा तो वो कैंसिल करके फाइनली एबीसीडी का Ratio लेना है, जिसका अनुपात सबसे अधिक होगा उसी को क्या होगा सबसे ज्यादा हिस्सा मिलेगा। ठीक है, अगर वो पूछता वो हिस्सा कितने रुपए है तो वो भी हम निकाल सकते थे। वो कैसे निकलता, 1066 रुपीज आपको दे रखा है तो ये आ जाता ऊपर।
और ये जो अभी आपका रेशियो मिलेगा, फाइनल रेशियो जो मिलेगा, उनके अनुपातों का योग आ जाता है नीचे, और जिसके लिए पूछा होता उसका अनुपात आ जाता गुणा में। लेकिन आपको वैल्यू नहीं पूछी है, सिर्फ नाम पूछा है वो व्यक्ति कौन है, तो बस जिसके लिए अनुपात सबसे अधिक वही हमारा आंसर। तो अब इसको करते हैं। अब इसमें भी एक तरीका होता है, आप गुणा कर लीजिए सबका, फिर कुछ कट रहा हो तो काट लीजिए, और नहीं तो यहीं पर आप देख सकते हैं कुछ कैंसिल हो रहा हो तो हम कैंसिल कर सकते हैं। जैसे कि सेवन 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 तीनों में, यहाँ सेवन नहीं है तो नहीं कैंसिल होगा, फाइव इन दो में, लेकिन यहाँ इन तीन में इधर पाँच है, इधर पाँच है, इधर पाँच है, लेकिन यहाँ नहीं है तो नहीं काट सकते। फिर अगर देखें छः के लिए तो ये दो से कट जाएंगे, ये भी कट जाएंगे, लेकिन इसमें दो से कटने के लिए कुछ नहीं है, तो इसका मतलब चारों में ही कटने के लिए कुछ भी नहीं है, तो सीधा गुणा ही करना पड़ेगा, काट यहाँ नहीं सकते। तो करते हैं अब इनका मल्टीप्लीकेशन। तो देखिएगा इनका मल्टीप्लीकेशन कितना आ रहा है। चलिए इसका गुणा करना है, सात का पांच से कर लेते हैं कितना, पैंतीस, थर्टी फाइव हो गया। थर्टी फाइव का अगर थ्री से करें तो पैंतीस का तीन से कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतीस का तीन से एक सौ पाँच, ये वन जीरो फाइव। और ये हमें पता है किसका है, ए का, ये बी का, ये सी का और ये डी का। इसको करना है, करते हैं, सात का पांच से करेंगे पैंतीस, पैंतीस का फिर चार से गुणा करना पड़ेगा, तो पैंतीस का आप चार से गुणा करेंगे तो वो हो जाएगा आपके एक सौ चालीस। चलिए आगे देखते हैं, छह का चार से अगर करें तो छह इंटू चार कितना हो गया, चौबीस, ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर का आपको करना है किससे, सात से, तो चौबीस का सात से कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा, चौबीस इंटू सात ये अट्ठाईस, फिर सात का दो से चौदह और वो कितना सोलह, वन सिक्सटी एट ही आएगा, ठीक है। वैसे ही चार का छह से किया तो चौबीस, और चौबीस का अगर पांच से करना है तो आपको पता है कितना आएगा, एक सौ बीस। इन चारों में अगर कुछ कैंसिल हम कर सकते हैं तो कैंसिल करके देखते हैं, लेकिन कैंसिल होने वाला कोई इस पे नहीं है। ये पांच, ये पांच, ये पांच से चला जाएगा लेकिन ये नहीं जाएगा, ये दो, ये दो और ये दो से चला जाएगा लेकिन ये नहीं जाएगा। तीन से जाने के लिए यहाँ पर नहीं है, तो इसका मतलब यही आपका अंतिम अनुपात होगा। तो सबसे अधिक हिस्सा किसको मिलेगा, सबसे अधिक हिस्सा उसी को मिलेगा जिसका अनुपात सबसे अधिक है, और अनुपात अधिक है, सबसा, सबसे अधिक अनुपात कितना है 168, जो कि किसका है, ए बी और ये कौन सा व्यक्ति है, सी। तो हमारा आंसर हो गया सी, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा आपका तीसरा, ठीक है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब बात करते हैं next question, question number third के बारे में। चलिए तीसरा क्वेश्चन क्या है आपके सामने, तीसरा क्वेश्चन देखिएगा।
X comma Y comma Z किसी राशि को सात अनुपात आठ अनुपात सोलह के अनुपात में बांटते हैं। तीनों का अनुपात हमें ऑलरेडी गिवन है। आपको कह रहा है यदि Z को Y से सात सत्ताईस रुपए अधिक मिले हो तो बताइए कुल राशि कितनी थी। तो आपको पता है रेशियो के नियम के अनुसार अगर हम देखें तो X, Y और Z तीन व्यक्तियों के लिए जो अनुपात हमें दे रखा है वो अनुपात दे रखा है सात अनुपात आठ अनुपात कितना सोलह, इस अनुपात में बांटना है। अब हमें सत्ताईस रुपए अधिक मिल रहे हैं Z को Y से, Z को Y से सत्ताईस रुपीज ज्यादा मिल रहे हैं, तो Z को Y से कितना अनुपात ज्यादा मिल रहा है, ये मिल रहा है आठ अनुपात ज्यादा, तो वो लिखना पड़ेगा नीचे, क्योंकि ऊपर अगर इन दोनों को मिलने वाले रुपए का अंतर आया है तो नीचे आएगा इन दोनों को मिलने वाले रुपए के अनुपातों का अंतर। तो आठ और सोलह का अंतर कितना हो गया आठ। फिर मल्टीप्लीकेशन में जो पूछता है वो पूछ यहां पर क्या रहा है आपको, कुल कितनी राशि थी, टोटल आपको पूछ रहा है, तो टोटल तो इन तीनों में बांट दिया गया, तो टोटल पूछ रहा है तो गुणा में आ जाएगा तीनों के अनुपातों का टोटल, तो कितना हो जाएगा वो, ये हो गया सात और आठ अगर जोड़ा तो पंद्रह, पंद्रह और सोलह अगर देखा तो इकतीस, थर्टी वन। ठीक है, इसे हम सॉल्व करेंगे तो जरा ऑप्शन में देखें तो इसे सॉल्व करेंगे तो वैल्यू पॉइंट में आएगी जो कि ऑप्शन में कहीं दिख नहीं रही है क्योंकि ये पूरा पूरा भाग जाएगा नहीं, तो इसका मतलब आंसर इसका मैं सीधा कह सकता हूं क्या होगा, नन ऑफ these, मतलब इनमें से कोई नहीं, और वो होगा क्या आप इसको सॉल्व करके आराम से देख लेंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपको कह रहा है एक कॉलेज में 910 विद्यार्थियों में लड़के और लड़कियों का अनुपात है ग्यारह अनुपात पंद्रह। ठीक है, तो लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से कितनी अधिक है। चलिए, लड़के मतलब बॉयज, लड़कियां मतलब गर्ल्स, इनका रेशियो हमको गिवन है कितना, इलेवन रेशियो फिफ्टीन, ग्यारह अनुपात पंद्रह। नौ सौ दस विद्यार्थियों में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको गिवन है 910, तो जो आपको दे रखा है वो हमने लिखा ऊपर, उसका अनुपात आएगा नीचे। तो ऊपर आपने लिखा है 910 जो कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, तो नीचे भी आ जाएगा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के जो रेशियो है उनका टोटल। तो 15 और 11 इसको हम जोड़ लेते हैं तो ये बन जाएगा आपके कितना 26।
मल्टीप्लीकेशन में आता है वो जिसके बारे में आपको पूछा गया है। पूछा आपको गया है किसके बारे में, लड़कों की संख्या कितनी है, तो नंबर ऑफ बॉयज अगर आपको देखना है तो लड़कों की संख्या के लिए लड़कों का अनुपात जो कि 11 है वो कहाँ आ जाएगा, गुणा। अब बस इसको सॉल्व करना कर लेते हैं। 13 से देखूं तो ये 13 से गया दो बार, 13 से अगर इसको देखूं तो 13 से 91 अगर देखें तो ये चला जाएगा कितनी बार, 78, और फिर कितना हो गया ये 78, 7 बार, ठीक है, 70 टाइम्स चला गया। अब इसको देखें तो ये कितना आ गया 35। 35 का 11 से मल्टीप्लीकेशन करना है जो कि हम कर सकते हैं। किस तरीके से होगा, 35 फिर 35 लिखेंगे आप तो ये 5 और ये कितना 8 और ये कितना 3, तो हम कह सकते हैं 385 जो है। अच्छा, आपको ये पूछ रहा है लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से कितनी अधिक है। चलिए, तो फिर आपको लड़कों की संख्या नहीं पूछी है, अगर लड़कों की संख्या पूछता तो हम 11 से गुणा करते और लड़कियों की संख्या पूछता तो हम 15 से गुणा करते। आपको तो लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का अंतर पूछा, एक तरह से कितने ज्यादा है वही अंतर हुआ, ठीक है। अब दो तरीके, या तो आप लड़के और लड़कियां दोनों की संख्या निकालो और फिर माइनस करो, और नहीं तो यहीं पर अनुपातों का अंतर कितना है आपके 4 का, तो यहीं पर 4 से आप गुणा कर लो। लड़कियों का अनुपात है 15, लड़कों का अनुपात है 11, 15 और 11 का अंतर हो गया 4 का, तो 35 का मैं 4 से गुणा कर लूं तो ये हो जाएगा कितना, आपको पता है 140, तो आंसर हो गया 140, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 5, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 5 आपको कह रहा है मीना और मीरा का आयु का अनुपात है चार अनुपात तीन, ठीक है। एक है मीना और एक है आपके मीरा, उनकी आयु का अनुपात कितना है, चार अनुपात तीन है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। उनकी आयु का योग आपको दे रखा है 28 वर्ष, तो आप हर एक की आयु निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। 8 वर्ष बाद में उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, तो आपको पूछ रहा है 8 वर्ष बाद में उनकी आयु का अनुपात जो है वो क्या होगा। चलिए ठीक है, निकाल सकते हैं। तो पहले तो उनकी आज की आयु देख लें, तो टोटल आपको दे रखा है कितना 28, तो नीचे अनुपातों का टोटल लिख लिया कितना 7। मीरा के लिए, मीना के लिए निकालना है तो 4 से गुणा कर लोगे, मीरा के लिए निकालना है तो 3 से गुणा कर लोगे। पहले तो ये कितनी बार गया, ये जा रहा है 4 बार, तो इसका मतलब 4 का 4 से गुणा करोगे तो इसकी आयु आ गई कितनी, 16 वर्ष।
तीन का चार से गुणा करोगे तो इसकी आयु आ गई कितनी, बारह वर्ष। ये कब की आयु है दोनों की, प्रेजेंट की, आज की। आपको अब बात करनी है कब, आठ वर्ष बाद की। तो आठ वर्ष बाद की बात करनी है तो आठ साल जुड़ जाएंगे, तो सोलह में आठ आप ऐड कर लोगे तो ये हो जाएगी कितने, चौबीस साल की, ठीक है। और बारह में भी आप आठ ऐड कर लोगे तो ये हो जाएगी बीस साल की। अब इनका अनुपात पूछ रहा है तो निकल गया अनुपात, कैंसिल होने के लिए जो है उनको कैंसिल कर लेते हैं। तो कैंसिल हो रहा है चार से, ये कैंसिल हो रहा है चार से छह बार, और ये कैंसिल हो रहा है चार से पांच बार, तो मैं कह सकता हूं आंसर होगा छह अनुपात पांच, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा आपका चौथा, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको कह रहा है आठ कॉमा इक्कीस कॉमा तेरह और थर्टी वन, चार नंबर दे रखे हैं आपको, प्रत्येक में क्या जोड़ा जाए कि नई संख्याएं समानुपाती हो। अब ये समानुपाती का क्या कंसेप्ट है पहले इसको समझते हैं, फिर हम क्वेश्चन करते हैं। तो देखिएगा, समझते हैं इसका लॉजिक क्या है आपके। चलिए, समानुपाती का मतलब क्या होता है, प्रोपोर्शनल जिसे हम कहते हैं। तो पहले इसको समझते हैं। जैसा कि मैंने आपको कहा था, जब आगे जाएंगे जहां पर जो समझने के लिए कुछ नई चीजें आएंगी उनको पहले समझेंगे फिर क्वेश्चन करेंगे। तो समानुपाती मतलब प्रोपोर्शनल की बात कर रहा है, तो क्या होता है देखिएगा, अच्छे से समझिएगा इसको, क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए, ए अनुपात बी समान अनुपात सी अनुपात डी। जब इसको पढ़ा जाता है तो किस तरीके से पढ़ते हैं हम, ए अनुपात बी समान अनुपात सी अनुपात डी। तो ये दो बार जो अनुपात का चिन्ह लगता है ये समान अनुपात का प्रोपोर्शनल का साइन होता है। अब इसका मतलब क्या होता है देखिएगा, ए अनुपात बी, तो जैसा कि आपको पता है ए अनुपात बी है तो इसे मैं ए बटा बी भी लिख सकता हूं, मैंने बताया था आपको। ये सी अनुपात डी है तो इसे मैं क्या लिख सकता हूं, सी बटा डी भी लिख सकता हूं। और ये समान अनुपात है तो समान अनुपात का मतलब ये हुआ कि ये अनुपात और ये अनुपात आपस में एक समान है, तो इसका मतलब बराबर भी लगा सकते हैं हम यहाँ पर। तो अब अगर हम इसको सॉल्व करें आगे तो कटने के लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि ए बी सी डी चारों ही अलग वैल्यू है, तो हम कर लेंगे इनका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ए का डी से मल्टीप्लीकेशन ए डी और बी का सी से मल्टीप्लीकेशन बी सी, ठीक है यहाँ तक। तो अब आप देख सकते हैं ए डी बराबर बी सी आ गया। तो फाइनली हमें वो चीज मिल गई जो हम कहते हैं कि बाहर वाले पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल। तो आप देख सकते हैं बाहर वाले पद कौन है, ए डी, और मध्य पद कौन है, बी सी, इनका मल्टीप्लीकेशन आपस में बराबर आ गया। अब ये जो ए बी सी डी हमने कहा है इसमें से हर एक का नाम होता है, वो नाम आपको याद होना चाहिए क्योंकि नाम के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिएगा, ए को हम क्या कहते हैं, ए होता है प्रथम समान अनुपात, मतलब फर्स्ट प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो ए होता है फर्स्ट प्रोपोर्शनल, बी होता है आपका द्वितीय समान अनुपात जिसे हम कहते हैं सेकंड प्रोपोर्शनल, सी होता है आपके तृतीय समान अनुपात मतलब थर्ड प्रोपोर्शनल, और डी होता है आपके चतुर्थ समान अनुपात मतलब फोर्थ प्रोपोर्शनल। अब देखिएगा ये जो सेकंड प्रोपोर्शनल है, द्वितीय समान अनुपात है, इसका और भी नाम है, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं मध्य अनुपात मतलब मीन प्रोपोर्शनल, ठीक है। ये भी इसी का नाम है। इसको एक और नाम दिया जाता है अनुरूपी समान अनुपात, जो कि इसी का नाम है। और केवल समान अनुपात बोले तो भी ये सेकंड प्रोपोर्शनल की ही बात कर रहा है। तो ये इनके नाम है, नाम जरूर पता होने चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन नाम के अकॉर्डिंग ही पूछा जाता है। तो कुल मिलाकर समान अनुपात के लिए क्या कंसेप्ट हुआ, तो समान अनुपात के लिए ये कंसेप्ट है आपके पास कि बाहर वाले पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल। अगर आपको कोई चार नंबर दे रखे हैं x, y, p और q, अगर ये चारों समान अनुपात में है तो ये जरूरी है कि इन बाहर वालों का गुणा बराबर हो इन बीच वाली संख्याओं के गुणनफल के मल्टीप्लीकेशन की, तभी ये चारों की चारों संख्याएं समान अनुपात में कहलाएगी, अदरवाइज ये नहीं होगी। तो बस ये छोटा सा एक कंसेप्ट समझना था, वो हमने देखा। और वो क्यों होता है बाहर वाले पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल, उसका कंसेप्ट आपने यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से देख लिया। अब करते हैं हम हमारे क्वेश्चन की बात, जो कि हमारा क्वेश्चन था, देखते हैं उसे, देखिएगा। यही था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्या है क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन सिक्स आपको कह रहा है आठ कॉमा इक्कीस कॉमा तेरह और इकतीस में प्रत्येक में क्या जोड़ा जाए कि नई संख्याएं समान अनुपाती हो जाए। तो इसका मतलब ये तो आपके प्रोपोर्शनल में नहीं है, तो इसमें क्या ऐड करें कि ये समान अनुपात में आ जाए, प्रोपोर्शनल में आ जाए। तो फर्स्ट नंबर पर एट है, फिर ट्वेंटी वन है, फिर कितना है तेरह है, और फिर कितना है इकतीस है। अभी तो ये समान अनुपात में नहीं है, कब आएगी? जब इनमें से हर एक में कोई ना कोई आप जोड़ोगे, हर एक में इनमें से कोई फिक्स नंबर, तब ये आ जाएगी। तो वो नंबर क्या है फिक्स, वो हमें बताना। दो तरीके हैं इसको करने के, एक तो आप ऑप्शन से वैल्यू कर सकते हैं और एक आप मेथड से कर सकते हैं। मेथड से आप करोगे तो क्या करोगे, हर एक में कुछ जोड़ना है और वो कॉमन नंबर मतलब हर एक में एक समान संख्या जोड़नी है। तो माना x जोड़ना है, एट प्लस एक्स।
twenty one plus x, thirteen plus x और थर्टी वन प्लस एक्स। जब वो x जुड़ चुका है तो अब वो प्रोपोर्शनल में आ चुकी है, तो इसका मतलब बाहर वाले पदों का गुणनफल बीच वाले पदों के गुणनफल के बराबर हो चुका है। तो इसका मतलब 8 plus x multiply thirty one plus x बराबर ट्वेंटी वन प्लस एक्स और थर्टीन प्लस एक्स। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, x की वैल्यू आ जाएगी, आपको ऑप्शन में वो x की वैल्यू मिल जाएगी। पर ऐसे करना नहीं है, काफ़ी लेंदी प्रोसेस हो जाएगा, इसलिए तो सीधा सीधा ऑप्शन से करना है। वो कैसे होगा उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो देखिएगा ज़रा <clears throat> ऑप्शन से कैसे होगा यही चीज। तो अगर ऑप्शन से करनी है तो देखते हैं, नंबर आपको दे रखे हैं आठ, इक्कीस, तेरह और इकतीस, ठीक है। तो इनमें ये जो ऑप्शन दे रखे हैं उनको एक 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 इसमें रखिए और ऐड कीजिए और फिर देखिए कि बाहर वालों का मल्टीप्लीकेशन और बीच वालों का मल्टीप्लीकेशन सिमिलर आ रहा है। अगर आ रहा है तो वही ऑप्शन आपका सही होगा। तो चेक करते हैं इसको। तो ये तो मेथड लगाना नहीं है बट लगा सकते हैं, पर ये मत लगाइएगा, काफ़ी लेंदी प्रोसेस होगा। तो इसको रफ कर लेते हैं। तो अब हम लगाते हैं ऑप्शन वाला मेथड। तो ऑप्शन वाला मेथड क्या है, जैसा कि आप देख सकते हैं पहला ऑप्शन है हमारे पास क्या, टू। तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास टू, तो इसमें टू रखूंगा। एट और टू कितना टेन, ये कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, ये कितना हो गया पंद्रह और ये कितना हो गया आपके तैंतीस, ठीक है। तो बाहर वालों का गुणा और बीच वालों का गुणा हम करके देखेंगे क्या हर बार? नहीं, आपको इकाई अंक पकड़ना है सबसे पहले, यूनिट डिजिट। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसका मैं गुणा करूंगा तो जो तैंतीस और दस का गुणा होगा उसका इकाई अंक यूनिट डिजिट मतलब लास्ट वाला अंक क्या होगा, जीरो होगा। और अगर इनका मैं गुणा करूंगा बीच वाली संख्याओं का, तो इनमें क्या है, पीछे तीन है उसमें पांच है, तो तीन और पांच का गुणा होगा पहले तो पंद्रह होगा, तो इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन का जो यूनिट डिजिट होगा वो पांच होगा। तो इनके मल्टीप्लीकेशन का यूनिट डिजिट तो जीरो आ रहा है और इनके मल्टीप्लीकेशन का इकाई अंक जो है वो पांच आ रहा है। तो जब मल्टीप्लीकेशन का यूनिट डिजिट इकाई अंक ही नहीं मिल रहा है, लास्ट वाला अंक ही आपस में मैच नहीं कर रहा है, तो पूरा गुणा कहाँ से बराबर हो जाएगा। तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं है। गुणा करके नहीं देखना है, ध्यान रखिएगा, जहां जरूरत होगी वहां गुणा करके देखेंगे। सेकंड ऑप्शन लेते हैं, क्या है तीन, तो ऐड करते हैं। आठ में तीन जोड़ लो कितना हो गया ग्यारह, इक्कीस में तीन जोड़ लो कितना हो गया चौबीस, तेरह में तीन जोड़ लो कितना हो गया, तीन ही जोड़ना आपको, इक्कीस में तीन जोड़ा चौबीस, ठीक है, आठ में तीन हो गया ग्यारह, तेरह में तीन जोड़ा सोलह और इकतीस में तीन जोड़ा चौंतीस।
ठीक है, यहाँ तक। अब वही दूर वालों का गुणा और पास वालों का गुणा बराबर आ जाता है तो ये ऑप्शन सही है। तो पहले तो यूनिट डिजिट चेक कर लूँ, तो मैं देख सकता हूँ कि ये एक है, ये चार है, तो लास्ट में तो चार ही आएगा। ये चार है, ये छः है, तो चार का छः से करूंगा चौबीस होगा, तो यहाँ पर भी लास्ट में चार ही आएगा। तो अब इसमें गुणा करके हम देखते हैं, ठीक है। थर्टी फोर का इलेवन से करूंगा तो आपको पता है इस तरह से करते हैं हम, तो कितना आ जाएगा ये थ्री सेवन फोर, ठीक है। अब चौबीस और सोलह का भी कर लीजिए, अगर थ्री सेवन फोर मिल रहा है तो बिल्कुल सही होगा, नहीं तो अगला ऑप्शन देखेंगे। तो छः और चार का गुणा कितना, चौबीस, ठीक है, कितना हुआ बार दो, ठीक है, छः का दो से बारह, चार का एक से चार, बारह और चार कितना हो गया आपके सोलह, सोलह और दो कितना आ रहा है ये अठारह। तो इसका मतलब आगे अब गुणा करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैच कर ही नहीं रहा है। तो चलिए ये भी ऑप्शन कैंसिल हो गया। फिर तीसरा ऑप्शन लेते हैं, तो तीसरा ऑप्शन क्या है, पांच। तो आठ में पांच जोड़कर देख लीजिए, आठ में अगर आप पांच जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ये तेरह। इक्कीस में पांच जोड़कर देख लीजिए कितना हो गया छब्बीस, तेरह में पांच जोड़कर देख लीजिए अठारह, और इकतीस में पांच जोड़कर देख लीजिए कितना हो गया ये थर्टी सिक्स, ठीक है। तो अगर मैं देखूं इनका गुणा और इनका गुणा बराबर होना चाहिए, तो अगर मैं देखूं तो छः का तीन से करेंगे तो अठारह आठ तो आएगा ही, आठ का छः से करेंगे तो अड़तालीस, इसमें भी आठ मैच कर रहा है। चलिए फिर देख लेते हैं। तो फिर इसको गुणा करने से अच्छा लास्ट वाला एक बार ऐड करके देख लेते हैं, अगर यूनिट डिजिट ही नहीं मिल रही है तो फिर ये तो आंसर होना ही है, ठीक है। तो सात है अगर, तो देखते हैं इसमें चौथा ऑप्शन देख लेते हैं जिससे हमको गुणा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर चौथा नहीं होगा तो फिर तीसरा ही आंसर होगा। तो हम देखते हैं सात जोड़ना है, आठ में सात जोड़ लिया तो कितना हो जाएगा ये आपके हो जाएगा पंद्रह। इक्कीस में सात जोड़ लिया तो कितना हो जाएगा आपके ट्वेंटी वन और सेवन हो गया ट्वेंटी एट। फिर तेरह में सात जोड़ लोगे तो कितना हो जाएगा तेरह और सात आपके बीस। इकतीस में सात जोड़ लोगे तो कितना हो जाएगा ये थर्टी एट। अब आपको पता है इनका गुणा और इनका गुणा करें तो भी जीरो मैच कर रहा है। चलिए फिर ठीक है, तो गुणा करके ही देखना पड़ेगा। तो फिर गुणा करना है तो ये आप देख रहे हैं इसका इकाई अंक भी जीरो आ रहा है और इधर भी जीरो ही आ रहा है, तो कोई भी एक गुणा कर लीजिए वो मैच कर जाएगा। तो अगर मैच कर जाएगा तो वो आंसर हो जाएगा, नहीं तो फिर दूसरा वाला बचा हुआ आंसर होना ही है। तो कर लेते हैं फिर गुणा, इसी का कर लेते हैं। अट्ठाईस का डबल कर लें तो ट्वेंटी एट का अगर डबल करें तो कितना हो गया, ये हो जाएगा आपके फिफ्टी सिक्स, तो ये आ गया पाँच सौ साठ, ठीक है। फिर अगर बात करें इधर थर्टी एट और फिफ्टीन, इसका गुणा करना है तो कर लेते हैं थर्टी एट और फिफ्टीन का, कितना आ गया चालीस का चार, आठ और पाँच और ये तीन कितना पंद्रह हो गया। पंद्रह और आठ अगर हम देखें तो कितना हो गया तेईस, तेईस और चार अगर हम देखें तो कितना हो गया ये सात। तो नहीं मैच कर रहा है, यहाँ सिक्स आ रहा है वहाँ सेवन आ रहा है, तो ये आंसर नहीं है। आंसर तो इसका क्या होगा ऑप्शन नंबर तीसरा।
तो तीसरा नंबर ऑप्शन मतलब क्या हो गया आपके, पांच आपको ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। ये तो एक्सप्लेन किया इसलिए एक एक चीज लिखकर देखिए, अदरवाइज बिना लिखे आप सीधा मल्टीप्लीकेशन करेंगे वर्बली, यूनिट डिजिट को मैच करेंगे तो इतना समय इसमें नहीं लगेगा। तो ऑप्शन हो गया हमारा कौन सा ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सातवां आपको कह रहा है four x square minus three y square ratio two x square plus five y square is equals to twelve upon nineteen है, तो आपको x और y का रेशियो क्या होगा ये बताना। चलिए देखिएगा, four x square minus three y square upon two x square plus five y square is equals to है ट्वेल्व अपॉन नाइनटीन, उन्नीस, ठीक है। तो आपको बताना है कि x और y का अनुपात क्या होगा। देखिएगा दो तरीके हैं इसको यहाँ पर करने के। एक तरीका तो ये है कि ये जो दे रखा है इसी को सॉल्व करें आप। इसको सॉल्व कैसे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें, फिर x वाली टर्म्स को अलग करें, फिर y वाली टर्म्स को अलग करें, फिर x और y का जो रेशियो पूछा है वो आप निकालें। एक तरीका तो हुआ ये, वो काफी लंबा प्रोसेस होगा। दूसरा तरीका ये है कि आपको x और y का अनुपात पूछा है, तो x और y का अनुपात ये जो आपको ऑप्शन दे रखे हैं, यहाँ से x और y का अनुपात जो आपको आंसर होगा वो वही आंसर होगा जो x की वैल्यू और y की वैल्यू यहाँ पर इसमें रखने पर बराबर में बारह बट्टा उन्नीस दे देगा, वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो रखते हैं वैल्यूज यहाँ पर, तो देखिएगा, तो x कितना है टू और y कितना है थ्री, तो क्या x और y की वैल्यू आ गई क्या? नहीं, वैल्यू नहीं आएगी, x और y का रेशियो आएगा। तो यहाँ हम वैल्यू कैसे रख पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर भी x की पावर टू है, y की पावर टू है, y की पावर टू है और x की पावर टू है, मतलब जो x और y है उनके ऊपर और नीचे पावर सिमिलर है, इसलिए हम सीधा ऑप्शन से जो रेशियो है उसको वैल्यू के तौर पर, मान के तौर पर हम रख सकते हैं। तो रख लेते हैं। तो पहला ही ऑप्शन लेना है, ठीक है, एक एक ऑप्शन चेक कर लेते हैं। पहला ऑप्शन लिया हमने दो अनुपात तीन वाला, x को रख लो दो और y को रख लो तीन, ठीक है। क्यों रख पा रहे हैं सीधा सीधा, वो अभी अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। चलिए, तो x आप दो रखोगे, अब एक एक स्टेप लिखकर सॉल्व नहीं करने, अगर आप एक एक स्टेप लिखकर सॉल्व करोगे तो ज्यादा समय लगेगा, जितना हो सकता है कैलकुलेशन वर्बली करनी है। x है दो, तो दो का स्क्वायर करोगे कितना होगा यहाँ पर चार, चार का चार से गुणा करोगे कितना हो गया सोलह, तो बिना लिखे समझ सकते हैं सोलह आ रहा है। Y कितना है तीन है, तो तीन का स्क्वायर करोगे तो कितना होगा, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, नौ का तीन से गुणा करोगे तो कितना होगा सत्ताईस। तो आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी सेवन आ रहा है माइनस का, और यहां पर मैंने देखा सोलह आया प्लस का, तो सोलह माइनस का सत्ताईस करूंगा तो क्या होगा, नेगेटिव वैल्यू आएगी, लेकिन ये तो पॉजिटिव वैल्यू बता रहा है, तो पहला तो आंसर होगा ही नहीं।
सेकंड पकड़ते हैं, क्या है एक अनुपात दो। चलिए अगेन वही बिना लिखे जहां तक हो सके, x की वैल्यू वन, वन का स्क्वायर वन ही होगा, फोर से मल्टीप्लीकेशन फोर हो गया, समझ में आ रहा है बिना लिखे। Y कितना है दो, दो का स्क्वायर कितना चार, तीन का चार से गुणा बारह, चार माइनस बारह करूंगा, फिर से क्या आ रहा है नेगेटिव, पर यहाँ तो पॉजिटिव हो रहा है। अगर नीचे भी नेगेटिव हो तब तो समझ में आता है नेगेटिव और नेगेटिव कर कैंसिल होने के बाद, कटने के बाद में पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगी, लेकिन नीचे तो पॉजिटिव ही आ रहा है, तो ऊपर वाला नेगेटिव तो एज इट इज रहेगा, लेकिन जो रिजल्ट है वो तो ओवरऑल क्या है पॉजिटिव है, तो इसका लिए ये भी नहीं होगा। तीसरा पकड़ लेते हैं इसका, जो कि क्या है तीन अनुपात दो। चलिए x की वैल्यू कितनी तीन, तीन का स्क्वायर किया कितना नौ, नौ का चार से गुणा किया कितना छत्तीस। चलिए y की वैल्यू दो, दो का स्क्वायर कितना चार, चार का तीन से गुणा किया कितना बारह, तो छत्तीस में से बारह मैं कम कर सकता हूं, वो आ गया चौबीस। चलिए पॉजिटिव आया, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। नीचे वाले को देखते हैं कितना है तीन, तीन का स्क्वायर कितना नौ, नौ का दो से गुणा किया कितना अट्ठारह, y कितना है दो, दो का स्क्वायर कितना चार, चार का पांच से गुणा किया कितना बीस, बीस और अठारह हमने जोड़ लिया तो कितना हो गया अड़तीस, थर्टी एट। ये मैं कैंसिल कर पा रहा हूं सीधा सीधा किससे, दो से, तो ये आ गया बारह और ये आ गया उन्नीस, यही हमारे पास है बराबर में। इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही है आपका, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एट देखिए, सिंपल है, ज्यादा स्पेशल कुछ नहीं है इसमें। 75 ratio three is equals to x ratio nine है, तो x का मान क्या होगा। तो आपको पता है अनुपात में है तो बट्टा में भी लिख सकते हैं, x तो आपको निकालना है, तो निकल गया x का मान। कटने के लिए ये कट गया, नीचे से नीचे कितनी बार, तीन बार। 75 का थ्री से मल्टीप्लीकेशन हो गया 225, x पूछा था तो 225, ऑप्शन नंबर तीसरा आपका आंसर हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नौ देखिए। क्वेश्चन नंबर नौ आपको कह रहा है दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है तथा योग कितना है 490, तो संख्याएं क्या होगी निकाल सकते हो। टोटल कितना है 490, तो नीचे अनुपातों का टोटल लिख लो, तीन और चार का टोटल कितना सात, पहली पूछी है तो तीन से गुणा कर लो और दूसरी पूछी है तो किससे गुणा कर लोगे आप, चार से। ठीक है, कैंसिल हो रहा है सीधा सीधा, सत्तर, ये आ गया कितना 210 और ये सत्तर, ये आ गया कितना 280। 210 और 280 ऑप्शन कौन सा दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर सेकंड। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर नाइन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन देखिए, किन्हीं दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है तथा उनके वर्गों का योग जो है वो 625 है, तो बताइए संख्याएं क्या होगी। ठीक है, दो तरीके हैं, या तो ऑप्शन से कर लो आप, पहले तो ऑप्शन पकड़ो उसे जिसमें अनुपात तीन अनुपात चार हो, जैसे कि इसमें है, जैसे कि इसमें भी है, पाँच से गया। इसमें अगर बात करूं तो ये नहीं होगा क्योंकि पाँच से जाने पर चार और पाँच आ रहा है अनुपात, जबकि ये तीन चार कह रहा है, तो ये तो होगा ही नहीं। इसे अगर देखूं तो अगर ये देखूं तो ये छह से तीन और चार ये हो सकता है। ठीक है, चलो तीन और चार वाला कंसेप्ट तो इन मतलब तीन और चार अनुपात चेक करने पर एक हमारा जो ऑप्शन है वो तो कट हो गया। अब कह रहा है उनके वर्गों का योग 625 हो, तो वर्गों का योग करके भी देखो, छह का वर्ग होता है छत्तीस, आठ का वर्ग होता है कितना चौसठ, तो छत्तीस और चौसठ को जोड़ू तीन, छह सौ पच्चीस तो नहीं होगा, ये भी नहीं हुआ। फिर पंद्रह और बीस है तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, चलो दिख रहा है कुछ ऐसा, बीस का स्क्वायर चार सौ, ये भी ऐसा कुछ दिख रहा है, तो मैं देख सकता हूँ छह सौ पच्चीस आ रहा है, इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही हो गया आपके, सेकंड ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, तो इसका मतलब हमने ऑप्शन से किया, आपको समझ में आ गया, वर्बली हो गया। अगर इसी को मेथड से करना है तो भी हम कर सकते हैं, कैसे देखिएगा, आपको संख्याओं का अनुपात दे रखा है कितना, तीन अनुपात चार, तो संख्याएं आपको पता है क्या है, तीन एक्स है और क्या है चार एक्स, एक्स से एक्स कटा तभी तो रेशियो आया फाइनली। ठीक है, तो थ्री एक्स और फोर एक्स हमारे पास नंबर ही आ गए। अब कह रहा है इनके वर्गों का योग 625 है, तो जब नंबर आ गए तो इसका स्क्वायर कर लो, कितना हो गया नाइन एक्स स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर कर लो, कितना हो गया सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, इनका योग कर लो, जो कि क्वेश्चन बोल रहा है कितना है सिक्स ट्वेंटी फाइव है, छह सौ पच्चीस हमको क्वेश्चन कह रहा है, तो 625 है, तो अब x की वैल्यू निकाल सकते हो आप, यहाँ से निकाल लेते हैं। 16 और 9 कितना हो गया 25, एक्स स्क्वायर बराबर कितना 625, मैं कैंसिल कर लूं 25 से 625 को कितनी बार जाएगा 25 बार। ठीक है, x का स्क्वायर हटेगा तो उधर स्क्वायर रूट होगा, तो x बराबर आ गया कितना 5। ये तो x का मान आया, आपको तो नंबर चाहिए, तो नंबर क्या है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स मतलब तीन का पांच से गुणा पंद्रह पहला नंबर, और दूसरा नंबर है फोर एक्स, तो पांच का चार से गुणा कितना बीस, ये आ गया आपके दूसरा नंबर। पंद्रह और बीस ऑप्शन कौन सा हो गया सेकंड। आपकी चॉइस है आप मेथड से करें या आपकी चॉइस है आप ऑप्शन से करें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा, आपको कह रहा है निम्न में से सबसे बड़ा अनुपात कौन सा होगा। चलिए देखिएगा, निम्न में से सबसे बड़ा अनुपात जो है वो कौन सा होगा? करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि थ्री बाई फोर है, तीन अनुपात चार है, मतलब तीन बटा चार ही हुआ एक तरह से, ठीक है। दूसरा है चार बटा पाँच, चार अनुपात पाँच बोलिए या चार बटा पाँच बोलिए, एक ही चीज है। पाँच बटा छः और ये है छः बटा सात। तो इनको बैठ के सॉल्व किया जाए, बैठ के सॉल्व किया जाए मतलब तीन बटा चार है तो तीन में चार का भाग दूं, वैल्यू कितनी आती है वो चेक करूं, तो सीधा सीधा तो जाएगा नहीं तो पॉइंट लगाएंगे, ठीक है। पॉइंट लगाएंगे तो थ्री बाई फोर वैसे ही हमको पता है सेवेंटी फाइव ही होता है, तो ये आया पॉइंट सेवन फाइव। इधर इसकी बात करूं तो इसको कैसे करेंगे, वही चार में पांच का भाग सीधा सीधा जाएगा नहीं तो पॉइंट लगेगा तो वो कितना हो जाएगा चालीस, फिर कितनी बार जाएगा आठ बार, तो पॉइंट एट जीरो इसे मैं कह सकता हूँ। वैसे इसके लिए करूं तो क्या होगा, पॉइंट लगाऊंगा तो कितना होगा वो फिफ्टी हो जाएगा। फिर अगर फिफ्टी होगा तो अगर हम देखें छः से पचास है तो ये कितनी बार जाएगा फिफ्टी होने पर, एक बार में ये आठ बार अगर देखें तो अड़तालीस हो रहा है तो आठ बार गया, फिर कितना रहेगा दो, फिर दो होगा तो फिर बीस, तो छः से अगर हम देखें तो ये छः से हो गया बीस के लिए दो बार, या बीस है तो तीन बार हो गया। चलिए इस तरीके से आप वैल्यू निकालिए। एक तरीका तो होता है इस तरह के क्वेश्चन को करने का ये, लेकिन आप देख रहे हैं थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग रहा है इस तरीके से करने पर, लेकिन एक तरीका और है इसे करने का। चलिए बचा हुआ जो है उसे भी चेक कर लेते हैं। सिक्स बाई सेवन है तो सिक्स में सेवन का आप डिवीजन करेंगे तो आपको पता है पॉइंट लगने पर ये हो जाएगा क्या सिक्सटी। सिक्सटी में सेवन करना है तो कितनी बार मैं देख सकता हूँ, आठ बार जा रहा है, कितना हो गया छप्पन, फिर कितना रह गया ये चार, तो ये आठ तो लिख ही लेते हैं। फोर हो गया तो अब कितना होगा फोर्टी, तो अब कितनी बार चला जाएगा पांच बार, क्योंकि पैंतीस है तो दो ही डिजिट तक हम निकाल रहे हैं सबका, तो इसका भी दो ही डिजिट तक निकाला। तो देख सकते हैं सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी आई है, वही हमारा आंसर है। तो इसकी वैल्यू आई पॉइंट सेवन फाइव, ये पॉइंट एट जीरो, ये पॉइंट एट थ्री, ये पॉइंट एट फाइव, तो सबसे ज्यादा वैल्यू आई है इसकी, तो पॉइंट एट फाइव वाला हमारा आंसर है जो कि है सिक्स बाई सेवन। तो ऑप्शन हमारा सही हो गया, ऑप्शन नंबर कौन सा, चौथा। ठीक है, एक तरीका तो हुआ इस तरह के क्वेश्चंस को करने का ये, और एक दूसरा तरीका जो कि कम समय लेगा आपका, वो क्या तरीका है देखिएगा। क्या क्या है आपके पास, three by four, four by five, five by six और सिक्स बाई सेवन। ठीक है, अब हम फ्रैक्शंस को, भिन्नों को यहां पर क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, तुलना करेंगे। तो जरा देखते हैं यहां पर।
ये जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर है इनका डिफरेंस, इनका अंतर देखिए, तो चार और तीन का अंतर है एक, पांच और चार का अंतर है एक, छह और पांच का अंतर है एक, सात और छह का अंतर है एक। तो इसका मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जो भी है उन सब का अंतर सब जगह क्या है, एक ही है। तो जब कभी भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का अंतर जो है सब जगह एक ही हो, तो जो आपके अंश है, जो न्यूमरेटर है, जहां पर सबसे अधिक होगा, जहां पर सबसे ज्यादा होगा, वही फ्रैक्शन, वही भिन्न सबसे बड़ी होगी। तो सबका डिफरेंस एक ही आ रहा है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का, हर एक फ्रैक्शन, हर एक भिन्न में, हर एक अनुपात में, तो वही अनुपात, वही फ्रैक्शन, वही भिन्न सबसे बड़ी है जिसका न्यूमरेटर मतलब अंश सबसे बड़ा। तो न्यूमरेटर अंश इसका तीन है, इसका चार है, इसका पांच है, इसका छह है, तो सबसे बड़ा किसका है, ये छह बटा सात का। तो ऑप्शन कौन सा सही है, सिक्स बाई सेवन। तो यहां से करें या यहां से करें, एक ही बात। अब जैसे ही मैंने आपको ये मेथड बताया तो डेफिनेटली आपके दिमाग में ये आया होगा कि अगर डिफरेंस वन की जगह टू थ्री अलग अलग आता चारों का, या फिर दो का सेम आता फिर अलग अलग आता, तो फिर हम ये मेथड कैसे अप्लाई करते। तो इसके लिए हम डिटेल में समझेंगे, वो समझेंगे जब हम हमारा चैप्टर फ्रैक्शन भिन्न, जो कि आपके Railway में है सिलेबस में, वो पढ़ेंगे। उस समय हम करेंगे भिन्नों के तुलना, कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन। तब इस तरह के कई मेथड है जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो जब एग्जाम में जाएंगे तो वो चैप्टर भी हम पढ़कर जाएंगे, तो उस समय आपको इसका एक एक ना आने पर, कुछ और आने पर क्या करना है वो वहां पता चल जाएगा उस चैप्टर में, ठीक है। लेकिन अभी ये क्वेश्चन आया तो ये तरीका लग गया तो आपको ये मेथड हमने बता दिया, और नहीं तो ये तरीका तो आपके सामने है ही है। अगर यहाँ वन वन नहीं होगा तो भी हम इस तरीके के बिना भी इसको कर सकते हैं, और वो हम समझेंगे जब चैप्टर फ्रैक्शन भिन्न पढ़ेंगे उस समय। उसमें हम एक टॉपिक देखेंगे कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन, भिन्नों की तुलना, वहां पर आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, जो कि हमारा इस पार्ट, पार्ट नंबर फर्स्ट का लास्ट क्वेश्चन था। Part number second ratio and proportional, अनुपात और समान अनुपात में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से। तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.